हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं नीलम, स्वागत करती हूं आपका अपने किचन में एक नए वीडियो के साथ में। तो आज हम बनाएंगे आलू बैंगन की मसालेदार चटपटी सी सब्जी। बहुत ही स्वादिष्ट बनके ये सब्जी तैयार होती है। जिन्हें बैंगन नहीं भी खाना हो वो भी इस तरीके से एक बार बैंगन की सब्जी बनाइए, बार बार इसी तरीके से बना करके खाना पसंद करेंगे। आप इसे चाहें तो स्टीम राइस के साथ, पूरी पराठे के साथ खा सकते हैं। गर्मा गर्म खाइए इस सब्जी को, बहुत ही टेस्टी लगती है खाने में। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। आलू बैंगन की सब्ज़ी बनाने के लिए मैंने यहाँ पे भरता बैंगन का इस्तेमाल किया है और अच्छे से उसे धो करके मैंने यहाँ पे इस तरीके से काट लिया है। आप लोग आकार देख सकते हैं बैंगन का, ठीक इसी तरीके के आकार में हमें बैंगन को काट लेना है सब्ज़ी के लिए। और यहाँ पे मैंने कच्चे आलू का इस्तेमाल किया है, तो आलू को भी मैंने लंबे आकार में काटा है इस तरीके से। आलू बैंगन की सब्ज़ी बनाने से पहले हम इसके लिए एक मसाला तैयार कर लेंगे। तो इसके लिए मैंने चार हरी मिर्च, लहसुन की कुछ कलियाँ और दो अदरक का टुकड़ा लिया है। तो इसका हम एक पेस्ट तैयार कर लेंगे। मसाले का पेस्ट यहाँ पे बन के बिल्कुल तैयार हो चुका है। कढ़ाई यहाँ पे गर्म हो चुकी है। अभी हम इसमें तीन से चार चम्मच के मुताबिक सरसों का तेल डालेंगे। अगर आपको सरसों तेल पसंद नहीं है तो आप दूसरे तेल का भी यहाँ पे इस्तेमाल कर सकते हैं। तेल यहाँ पे काफ़ी अच्छे से गर्म हो चुका है। तो अभी हम इसमें डाल देंगे कटे हुए बैगन। बैगन को अभी हम यहाँ पे धीमे आंच पे अच्छे से फ्राई कर लेंगे। बैगन यहाँ पे काफ़ी अच्छे से फ्राई हो चुका है, बिल्कुल सॉफ्ट भी हो चुका है और थोड़ा सा क्रिस्पी भी दिख रहा है। तो बिल्कुल हमें बैगन को इतना ही फ्राई करना था। तो अभी हम इसे एक अलग प्लेट में निकाल के रख लेंगे। कढ़ाई में हम फिर से तीन से चार चम्मच के मुताबिक तेल डालेंगे। तेल यहाँ पे काफ़ी अच्छे से गर्म हो चुका है। तो अभी हम इसमें डाल देंगे कटे हुए आलू को। आलू को हम यहाँ पे क्रिस्पी गोल्डन कलर आने तक फ्राई कर लेंगे। आलू को फ्राई करते वक्त हम इसमें डाल देंगे थोड़ा सा नमक। आलू यहाँ पे काफ़ी अच्छे से क्रिस्पी फ्राई हो चुका है और आलू का कलर भी यहाँ पे बिल्कुल गोल्डन ब्राउन हो चुका है। तो हमें बिल्कुल इसी तरीके से आलू को यहाँ पे बैगन के लिए फ्राई करना था। आप लोग देख सकते हैं काफ़ी अच्छा कलर आया है आलू पे। तो अभी हम इसे एक अलग प्लेट में निकाल के रख लेंगे। बचे हुए तेल में हम डाल देंगे आधा चम्मच के मुताबिक पाँच फोरन और दो तेज पत्ता डालेंगे। पाँच फोरन यहाँ पे चटक चुका है। तो अभी हम इसमें डाल देंगे बारीक टुकड़ों में कटे हुए प्याज। यहाँ पे मैंने एक प्याज को बारीक टुकड़ों में काट करके डाला है। प्याज को हम यहाँ पे सॉफ्ट होने तक फ्राई कर लेंगे।
प्याज यहाँ पे काफ़ी अच्छे से सॉफ्ट हो चुका है और प्याज का कलर भी चेंज हो चुका है। तो अभी हम इसमें डाल दें अदरक, लहसुन और हरी मिर्च के पेस्ट को। फिर हम इसमें डाल देंगे कुछ सूखे मसाले। तो यहाँ पे मैंने आधा चम्मच धनिया पाउडर डाला है, आधा चम्मच हम इसमें डालेंगे जीरा पाउडर, आधा चम्मच हम डालेंगे हल्दी पाउडर, आधा चम्मच हम इसमें डालेंगे काश्मीरी लाल मिर्च पाउडर। यह बिल्कुल भी तीखा नहीं होता, पर इससे सब्जी में कलर बहुत ही अच्छा आता है। नमक हम डालेंगे सब्जी के स्वाद के अनुसार। सभी मसाले को हम यहाँ पे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और धीमे आंच पे इन्हें पकने देंगे। मसाला यहाँ पे थोड़ा सा पक चुका है, तो अभी हम इसमें डाल देंगे टमाटर का पेस्ट। यहाँ पे मैंने एक टमाटर का पेस्ट बना करके डाला है। टमाटर के पेस्ट को हम मसाले में अच्छे से मिला लेंगे और यहाँ पे मसाले के साथ टमाटर के पेस्ट को हम थोड़ी देर पकने देंगे। मसाला यहाँ पे पकना स्टार्ट हो चुका और मसाले से तेल भी छूटने लगा है, तो मसाले को हम यहाँ पे धीमे आंच पे थोड़ी देर पकने देंगे। मसाला यहाँ पे काफ़ी अच्छे से पक चुका है, मसाले में कलर भी बहुत ही अच्छा आया, आप लोग देख सकते हैं बहुत सुंदर दिखने में लग रहा है मसाला। तो अभी हम इसमें डाल देंगे एक चम्मच के मुताबिक कसूरी मेथी। कसूरी मेथी को हम यहाँ पे मसाले में अच्छे से मिला लेंगे। फिर हम मसाले में डाल देंगे आधा कप के मुताबिक पानी और फिर हम मसाले को अच्छे से एक से दो बार मिला लेंगे। अभी हम मसाले में डाल देंगे फ्राई किए हुए आलू और बैंगन। आलू और बैंगन को हम मसाले में अच्छे से मिक्स कर देंगे ताकि मसाला जो है वो आलू बैंगन में अच्छे से मिल जाए। मसाला यहाँ पे आलू बैंगन में काफ़ी अच्छे से मिल चुका है, तो अभी हम इसमें डाल देंगे एक कप के मुताबिक पानी। आलू बैंगन को हम यहाँ पे अच्छे से ग्रेवी में मिला देंगे। धीमे आंच पे हम ढक करके करीबन सब्जी को चार मिनट तक पकने देंगे। चार मिनट हो चुके हैं, ढक्कन हटा करके हम सब्जी को चेक कर लेंगे तो सब्जी से काफ़ी अच्छी खुशबू आ रही है। सब्जी को हम एक बार अच्छे से मिला देंगे और फिर हम यहाँ पे एक आलू को चेक कर लेंगे कि पका है या नहीं। आलू यहाँ पे पक चुका है और सब्जी यहाँ पे पूरी तरीके से बनके तैयार हो चुकी है। तो अभी हम इसमें डाल देंगे बारीक टुकड़ों में कटे हुए धनिया पत्ता। सब्जी यहाँ पे पूरी तरीके से बनके तैयार हो चुकी है, तो चलिए इसे गर्मा गर्म हम सर्व करते हैं। गर्मा गर्म मैंने यहाँ पे आलू बैंगन की सब्ज़ी को सर्व कर दिया। आप लोग देख सकते हैं ये बहुत ही टेस्टी बन के तैयार हुई है। गर्मा गर्म चावल के साथ इसे खाइए या फिर गर्मा गर्म रोटी के साथ खाने में ये आपको बहुत ही टेस्टी लगेगी। तो अगर मेरी आज की वीडियो आप लोगों को अच्छी लगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिएगा, कमेंट में बताइएगा वीडियो कैसा लगा और नीचे दिए गए बेल आइकन को क्लिक कीजिएगा ताकि मेरे आने वाले हर नई वीडियो की नोटिफिकेशन आप लोगों को पहले मिल सके। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों।